दोस्तों अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है जितने भी फ्लैक्स केबल पे चार्जिंग जैक जो रहता है ना, खास करके ओप्पो वीवो वाले फ़ोन में जो है ना ये तो रहता ही है, ठीक है। तो इस टाइप के जितने भी केबल्स है इस पर जो चार्जिंग जैक बैठा रहता है ना, उसमें जो है ना यहाँ से पत्ता कट जाता है, जिस कारण वोल्टेज जो है ना सही से सप्लाई नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, ये जो आप देख रहे हो ना, आपको सबसे पहले चार्जिंग जैक जो इस पर बैठा होगा उसको आगे ज़्यादा नहीं रखना है। अगर आगे ज़्यादा रखोगे तो ये ग्राउंड से टच हो जाता है, तो ये शॉर्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें आपको ठीक से रखना है, पीछे करके थोड़ा, ठीक है, जस्ट पीछे करके आपको थोड़ा लगाना है। एंड लगाने के बाद सबसे पहले आपको चार्जिंग जैक का आपको जो है ना वोल्टेज चेक कर लेना है। इस तरीके से इस पॉइंट पर रखोगे तो आपको चार्जिंग वोल्टेज जो है ना पता चल जाएगा। अब यहाँ पर चार्जिंग वोल्टेज यहाँ तक सही हो रहा है, यहाँ तक आ रहा है तो ठीक है, यहाँ पे नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे चेक करना है, ठीक है। अगर यहाँ पे आ रहा है तो ठीक है। इसके बाद आपको पत्ता केबल पे चेक करना है इस तरीके से, ठीक है, केबल के इस साइड। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे आ रहा है तो इसका देखिए प्लस लाइन ये है और ये माइनस लाइन है, ये वाला प्लस लाइन हुआ, ठीक है, ये वाला, और सबसे उस साइड जो है ना माइनस लाइन है, ये वाला माइनस लाइन है, इधर और उधर दोनों माइनस लाइन है। इसके बाद आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है, ठीक है। यहाँ पे इसके जस्ट सामने आना है, सामने आकर के यहाँ पे आपको चेक करना है। फाइव पॉइंट कुछ वोल्टेज अगर आता है तो सही है, अगर नहीं आता है तो आपको क्या करना है, सिंपल आपको सही से पिन लगाना है, ठीक है। पिन लगाना है, हंड्रेड परसेंट वोल्टेज आ जाएगा। पिन को सही करके लगाना है, पिन के पॉइंट पे पहले वोल्टेज चेक कर लेना, वहाँ पे अगर सही आता है तो यहाँ तक अगर वोल्टेज नहीं आता तो आप जंपर भी कर सकते हो। अगर जंपर के थ्रू सही नहीं होता है आप देख लेना लाइन कहाँ पर ब्रेक है, उस हिसाब से नहीं होता तो आप पत्ता चेंज कर दो, सिंपल प्रोसेस, ठीक है।